मंडे के लिए मार्केट कैसा रहेगा उसका हम प्रेडिक्शन करेंगे। तो चले आए हम nifty की चार्ट में। तो nifty में की चार्ट में देखा जाए तो nifty अभी भी एक बेयरिश सेंटीमेंट में है, लेकिन देखा जाए तो nifty इस वीक में एक पॉजिटिव क्लोजिंग दिया है और जिस रेंज को nifty ने ब्रेक डाउन किया था उस रेंज के ऊपर क्लोजिंग दिया है एंड एक बटरफ्लाई कैंडल फॉर्मेशन हुआ है। अगर देखा जाए तो nifty का जो पहला वाला रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो approx twenty four thousand and five hundred five hundred six hundred के पास। और अभी के लिए nifty में जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो देखा जाए तो approx twenty three thousand and nine hundred eighty five. इस रेंज को अगर nifty ने ब्रेक डाउन किया तो उसके बाद nifty में एक बहुत ही अच्छा फॉल देखने को मिल सकता है। अभी हम चलते हैं bank nifty के चार्ट में। तो bank nifty के चार्ट में देखा जाए तो bank nifty भी बेयरिश सेंटीमेंट में है। अगर देखा जाए तो bank nifty जहां से ब्रेकडाउन किया था अप्रॉक्स वो रेंज है 15,700 के पास। अभी भी bank nifty में देखा जाए तो bank nifty अभी भी एक बेयरिश सेंटीमेंट में है, क्योंकि bank nifty को देखा जाए तो bank nifty अभी भी एक डाउन ट्रेंड में है। अगर ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया जाए तो ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने के बाद देखा जाए तो bank nifty अभी भी एक डाउन ट्रेंड में है। जब तक bank nifty इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके अप साइड की तरफ नहीं मूव करेगा तब तक bank nifty में बुलिशनेस नहीं आ सकता। ये ट्रेंड लाइन bank nifty का मेजर रेजिस्टेंस की तह काज करेगा। अगर देखा जाए तो bank nifty का जो पहला रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो है fifty one thousand and nine hundred twenty nine. अगर देखा जाए तो bank nifty में अभी के लिए जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो अप्रॉक्स 49,667। अगर इस सपोर्ट को bank nifty ने ब्रेक कर दिया तो उसके बाद जो नेक्स्ट सपोर्ट निकल के आ रहा है वो है अप्रॉक्स 46,833। अभी के लिए तो bank nifty बेयरिश सेंटीमेंट में ही रहेगा। जब तक bank nifty ऊपर वाला जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया था उस ट्रेंड लाइन को bank nifty जब तक ना ब्रेक करे तब तक bank nifty में एक बेयरिश सेंटीमेंट रहेगा। अभी हम बात करेंगे nifty midcap के बारे में। अगर midcap में देखा जाए तो midcap में अभी भी मुझे लगता है कि स्ट्रेंथ नज़र आ रहा है।
क्योंकि मिड कैप ने इस वीक में एक पॉजिटिव क्लोजिंग दिया और जो रेजिस्टेंस था, ब्रेकडाउन देने के बाद जो रेजिस्टेंस था उस रेंज के ऊपर मिड कैप ने क्लोजिंग दिया। और अभी के लिए मिड कैप में जो पहला वाला रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो देखा जाए तो अप्रॉक्स 12,740 के पास। अगर इस रेंज को मिड कैप ने ब्रेक अप ब्रेक ब्रेकआउट किया तो ब्रेकआउट करने के बाद जो सेकंड वाला टारगेट निकल के आ रहा है वो है 12,990 के पास। मिड कैप में हम स्टैंड की बात क्योंकि देखा जाए तो मिड कैप अभी भी एक अप ट्रेंड में है। अगर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया जाए तो देखा जाए तो मिड कैप अभी भी अप ट्रेंड में है, तो ट्रेंड लाइन बराबर मिड कैप सपोर्ट लेके अपसाइड की तरफ जा रहा है। ये ट्रेंड लाइन मिड कैप का मेजर सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अगर इस जब तक इस ट्रेंड लाइन में के ऊपर में है मिड कैप तब तक मिड कैप में एक बुलिश सेंटीमेंट है। अगर मिड कैप ने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक डाउन किया और अप्रॉक्स 12,149 को ब्रेकअप ब्रेक डाउन किया तब मिड कैप में एक बेयरिश सेंटीमेंट आ सकता है।